सो गाइस अगेन आप सभी का हमारे चैनल से जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज की भर्ती होने वाली है नॉन टेक्निकल एंड टेक्निकल दोनों पोस्ट के लिए भर्ती होने वाली है और बारहवीं पास भी कैंडिडेट आज इस भर्ती के लिए एलिजिबल हो पाएंगे। केवल आपके पास बारहवीं की डिग्री होनी चाहिए और बारहवीं पास अगर है आपके पास तो आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं। बाकी आईटीआई कैंडिडेट भी इस भर्ती में जा सकते हैं। दोनों के लिए भर्ती होने वाली है, सैलरी अच्छी मिलेगी, एल एन टी कंपनी है। और हाँ, नेक्स्ट कंपनी एक और भर्ती हम इस वीडियो में कवर करेंगे जो कि होने वाली है उत्तर प्रदेश के युवाओं के लिए। और जो यूपी की भर्ती होने वाली है वो बेसिकली होने वाली है L N T company UP में भी आई थी, उसकी वीडियो मेरे चैनल पे मिल जाएगी, जो कि पहले आई थी कुछ दिन पहले। अब इसकी भर्ती जो होगी सुजुकी मोटर गुजरात की होने वाली है। तो उत्तर प्रदेश के जो भी साथी हैं वो फटाफट इस चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को फॉरवर्ड करें ताकि जो है और तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच पाए। बाकी बात जो है ऑल ओवर यूपी के कैंडिडेट जो है वो सुजुकी मोटर गुजरात की कैंपस आपकी लगने वाली है। आपको डेट पता चल जाएगी इस वीडियो में, वीडियो में लास्ट तक बने रहें और आपकी जो है सिलेक्शन प्रोसेस भी बताई जाएगी। और अभी जो हम पहले बात करेंगे वो L and T construction work है और इसमें बारहवीं पास के लिए मौका दिया जा रहा है। तो बहुत अच्छी बात है कि बारहवीं पास को जो है मौका दिया जा रहा है इसमें कंपनी में। बाकी बात जो है आईटी कैंडिडेट को भी मौका दिया जाएगा। बाकी बात जो आप मेरे चैनल से अगर आप डिप्लोमा वगैरह किए हैं तो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि आपकी जो भर्ती जो नेक्स्ट आएगी आपको जो है सुपरवाइज़र पोस्ट पे एल एन टी की भर्ती आने वाली है। तो आप ध्यान रखेंगे कि जो भी कैंडिडेट जो है आपका सिविल वगैरह से आपने डिप्लोमा किया है या फिर मैकेनिकल से या सिविल से, दोनों से आपकी जो भर्ती, ज़्यादा तो सिविल से चांस मिलेगी आपको। सिविल से आपने जो है किए हैं आपने डिप्लोमा तो है आपके लिए भर्ती आएगी, हम जल्द ही उसको कवर करेंगे। एल एन टी कंपनी होगी, सुपरवाइज़र पोस्ट होगी। तो आज की भर्ती होने वाली है केवल non non technical and technical दोनों के लिए बारहवीं पास के लिए। तो चलिए हम जानते हैं बारहवीं पास वाले कैसे ज्वाइन कर पाएंगे और टेक्निकल वाले कैसे ज्वाइन कर पाएंगे, इसमें कहाँ पे होगी, कौन सा स्टेट के लिए होने वाली है। तो हम, हम अभी मैंने बता दिया था। और ये जो एल एन टी वाली होगी ये एम पी वाले सारे कैंडिडेट के लिए होगी। तो एम पी वाले सारे कैंडिडेट ध्यान से वीडियो को देखेंगे और अपने सिलेक्शन प्रोसेस को समझने हैं अच्छे से, तभी आपको इसमें अप्लाई करने हैं। बाकी बात जो एल एन टी कंपनी के बारे में नहीं जान रहे हैं उसके लिए मैं थोड़ी बता दूँ कि जो गुजरात में आपने देखे होंगे कि जो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है, जो कि सरदार वल्लभ भाई पटेल की जो बहुत ऊंची प्रतिमा बनी है। बाकी बात जो आप सभी पटना मेट्रो जानते होंगे, पटना मेट्रो का जो कंस्ट्रक्शन वर्क जो हो रही है वो सारे जो है एल एन टी कंपनी के द्वारा जो करवाई जा रही है। तो एल एन टी कंपनी बहुत अच्छी कंपनी है, इंडिया का बहुत ही बेहतरीन कंपनी है, यह इंटरनेशनल लेवल पे कंपनी है और बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन वर्क के लिए मानी जाती है और अच्छे लेवल पे कंस्ट्रक्शन वर्क करती है और काफ़ी ही बहुत ही अच्छी कंपनी है। तो इसमें आप जॉब करने के लिए काफ़ी सुनहरा मौका होगा कि आप लोग इसमें ज्वाइन करेंगे तो अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी, आगे, आगे चल के आपको बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी। ये बहुत अच्छी कंपनी भी है। बाकी बात हम चलते हैं आगे देखते हैं, यहाँ पे जो है टेक्नीशियन ट्रेनिंग की पोस्ट होने वाली है। तो काफ़ी अच्छी पोस्ट भी आप देख सकते हैं, टेक्नीशियन ट्रेनिंग की पोस्ट होगी। बात करते हैं कि जो एल एन टी कंपनी में आप ज्वाइन करेंगे, जो बारहवीं पास और आई टी आई कैंडिडेट, उनके लिए जो जॉब लोकेशन होने वाली है वो आपकी देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपकी जॉब लोकेशन करवाई जाएगी जब आपकी ज्वाइनिंग लग जाएगी। तो अब देखिए ज्वाइनिंग कैसे लगेगी वो भी हम बताएंगे आपको, ज्वाइनिंग आपको कैसे लेके जाने हैं, डॉक्यूमेंट वगैरह कैसे कैसे क्या चीज़ आपसे पूछे जाएंगे। बाकी बात देखिए जब आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी तो आपकी जॉब लोकेशन जो होगी वो गुजरात होगी, मुंबई होगी, बेंगलुरु हो सकती है, कन्याकुमारी हो सकती है, हैदराबाद हो सकती है। इन सभी में से किसी भी जगह आपको जो है एज ए ज्वाइनिंग के बाद जो है आपको जॉब लोकेशन आपको यहाँ इन सभी में से किसी भी लोकेशन पे आपको डिप्लॉय किया जा सकता है। बाकी बात हम बात करते हैं सैलरी की, तो जो सैलरी है बारहवीं पास जो केवल दसवीं और बारहवीं की डिग्री के लिए धारक हैं उनके लिए सैलरी मैं बता दूं, उसके लिए जो सैलरी रखी गई है वो सिक्सटीन थाउजेंड आपकी जो है रखी गई है। बाकी बात जो है जो आईटीआई कैंडिडेट है आप देख सकते हैं आईटीआई कैंडिडेट के लिए जो है कोई सिक्सटीन थाउजेंड से लेके जो है ट्वेंटी थाउजेंड तक आपकी सैलरी बन जाएगी। वो डिपेंड करेगा आप किस, आप जो है किस अनुसार से आप काम करते हो, कितनी आपकी नॉलेज है, आपने आईटीआई कहाँ से करा और कितनी अच्छी आपको नॉलेज है इसमें। जो भी कैंडिडेट है हल्के फुल्के एक्सपीरियंस के होंगे, जैसे छः सात महीने कहीं काम किए होंगे आईटीआई लेवल पे, तो उनकी सैलरी अप्रोक्स आपको ट्वेंटी थाउजेंड आराम से आपको मिल जाएगी। तो ये थी ये बाकी बात जो है आप और जो एकदम बिल्कुल फ्रेशर होंगे उनको सिक्सटीन थाउजेंड सेवनटीन थाउजेंड अप्रोक्स आपको मिल जाएगी। बाकी बात जो है अगर कैंटीन फैसिलिटी वहाँ पे अवेलेबल होगी तो आपको करवा दी जाएगी, कैंटीन वगैरह सारी चीज़ें मिल जाती है। और बाकी बात जो है आपको जो है सेफ्टी वगैरह का पूरा ख्याल रखा जाता है इसमें, तो बहुत अच्छी। और उसके बाद जो है आपको जो है ज्वाइनिंग आपको किस प्रकार से मिलेगी हम वो बात करेंगे। बाकी बात जो है यहाँ पर देख सकते हैं कि ट्रेड की बात करें हम कि जो भी टेक्निकल ट्रेड है आपके पास, इलेक्ट्रीशियन है, फीटर है, डीजल मैकेनिक है, वेल्डर है और ड्राफ्ट्समैन है, सिविल है, और सिविल वाले को तो ज़्यादा इसमें प्रेफरेंस मिलेगी। उसके बाद जो एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट जो है बहुत अच्छी रखी गई है। देखिए बहुत सारे युवाओं जो जा सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे मेरे वीडियो में कमेंट करते रहते हैं सर मेरी एज ट्वेंटी फोर हो गई है तो क्या हम इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हो। तो भाई बहुत सारी ऐसी भर्ती आती है, जैसे आपकी नेक्स्ट भर्ती जो आप हम वीडियो में कवर करेंगे वो गुजरात की होगी, जिसमें कि मात्र चौबीस साल के ज़्यादा हो गए हैं तो आप नहीं जा सकते हैं। लेकिन इस भर्ती के लिए जो एल एन टी कंपनी होगी इसके लिए आप देख सकते हो कि एज लिमिट जो अठारह से लेके आपको जो है अठारह से लेके आपको जो है थर्टी एज तक आप बिल्कुल आराम से इसमें जा सकते हैं। बाकी बात जो है सिलेक्शन प्रोसेस आपको अदर कंपनी जैसे करवाती है सेम आपको जो है written test and interview basis पे आपको करवाई जाएगी। रिटन टेस्ट आपकी जो है आपको जो है मोबाइल वगैरह पर आपको करवा लिया जाता है, नॉर्मल प्रोसीजर होता है। आपको आपको जो है एक वेबसाइट के थ्रू आपको सारे क्वेश्चन वगैरह सारे आ जाते हैं मोबाइल वगैरह। बाकी बात जो है इनके अगर कंप्यूटर अवेलेबल होंगे तो वहाँ भी करवाए जा सकते हैं, वो डिपेंड करता है आपको कहाँ पे आपको जो, जो है किस तरह लोकेशन पे आपको बुलाया जाता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। बाकी बात इंटरव्यू में आपके ट्रेड के अकॉर्डिंग क्वेश्चन पूछेंगे, जो भाई सिविल से वगैरह किए हैं तो उनको सिविल के अकॉर्डिंग क्वेश्चन पूछेंगे। बाकी बात जो अपने अपने ट्रेड के अकॉर्डिंग फिटरमैन, ड्राफ्ट्समैन, बाकी बात जो है इलेक्ट्रीशियन वगैरह के जो जिस अनुसार से क्या किए हुए हैं उनके अनुसार से आपको आपके जो है ट्रेड से चार पांच क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो आप अपने ट्रेड के अकॉर्डिंग जो है आप क्वेश्चन वगैरह को थोड़े प्रैक्टिस कर लेने हैं ताकि आप इसमें आसानी से आप जवाब दे पाएँ। बाकी बात करते हैं कि जो आप सबसे पहले जाएंगे तो जो है आपका जो है दो नवंबर को आपको जो डेट रखा गया है, तो सारे आप ध्यान से सुनेंगे, दो नवंबर को आपको जो है डेट रखा गया है। बाकी बस जो डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने है वो डिस्प्ले आपको सारी चीज़ें डॉक्यूमेंट दिख रही होगी। टेंथ जो भाई ट्वेल्थ वगैरह ट्वेल्थ पे जाएंगे वो ट्वेल्थ की अपनी सर्टिफिकेट मार्कशीट वगैरह सारे लेके जाने हैं। आईटी के मार्कशीट सर्टिफिकेट जिनके पास आईटीआई मार्कशीट है वो लेके जाएंगे, अपना Aadhaar card, PAN card, passport size photo and bank passbook आपको लेके जाने हैं। उसके बाद जो है हाँ, बात करते हैं कि जो कैंपस की जो है जो है इंटरव्यू डिटेल्स होगी वो आपकी जो है, चलिए हम देख लेते हैं कि दो नवंबर को आपको जाने होंगे और लोकेशन पे, और सारे एमपी वाले वहीं पर जाएंगे। उसके बाद हम बात करते हैं दस ए एम से आपका जो है सारी प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी। अदर जो अदरवाइज आप लेट वगैरह करते हो तो आप इसके लिए आप खुद जिम्मेवार होंगे। बाकी बात जो है श्री राम प्राइवेट आईटीआई आप देख सकते हैं, श्री राम प्राइवेट आईटीआई जो है यहाँ पर डिटेल्स है और एमजीएम स्कूल के पास जो है छतरपुर रोड जो है बगडोना सारनी मध्य प्रदेश। ये भाई इस लोकेशन को आप आराम से स्क्रीनशॉट ले लेंगे, आप आराम से इस लोकेशन पे जा सकते हैं, यहीं पे आपका कैंपस होने वाला है। वो सारे एमपी वाले आप ध्यान से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करें ताकि जो है आप अपने दोस्त वगैरह के साथ आप इस कंपनी में जा सकते हैं, क्योंकि आप अकेले जाओगे, आप दोस्त के साथ जाओगे तो आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा काम करने में। चलिए अब नेक्स्ट भर्ती की बात करें तो ये सुजुकी मोटर की भर्ती होने वाली है। सुजुकी मोटर की भर्ती जो होती है एफटीसी की भर्ती होगी, पहले आपको सात महीने फिर अगले नेक्स्ट इस तरह से आपको कंपनी में ही वहीं पर जैसे आप सात महीने कंप्लीट होगा फिर से आपको जो है यहीं पे आपको जो है नेक्स्ट प्रोसेस के लिए आपको तुरंत ही आपको ऐसा नहीं कि बैठाया जाता है, तो आपको सेम जो है आपको उसी में आपको नेक्स्ट सात महीने फिर से करवाए जाएंगे उस तरह से आपको फिर एक साल के लिए, तो मतलब समझ लीजिए आपको कंटिन्यूस चलती रहेगी काम आपको इसमें। सैलरी शुरुआत में थोड़ी कम मिलेगी, बाकी बात जो है जैसे जैसे आप काम करते जाओगे उसमें उस उसके अकॉर्डिंग जो है सैलरी आपकी बढ़ती चली जाएगी। उसके बाद जो है आपको जो है शुरुआती में आप जब ज्वाइन करेंगे वहाँ पे आपको twenty one thousand five hundred rupees आपको सैलरी मिलेगी। कट पट के जो है अठारह से सत्रह अठारह तक आपको मिल जाएगी। कटने के लिए जो भी आपके पीएफ वगैरह सब वो सब चीज़ें कटती है। हॉस्टल फैसिलिटी अवेलेबल होती है सुजुकी मोटर गुजरात की। अगर आप डिमांड करेंगे तो हम आपको हॉस्टल फैसिलिटी भी दिखा सक दिखा देंगे वहाँ की जो है किस अनुसार से जो है फैसिलिटी मिलती है। कैंटीन वगैरह सब अच्छी मिलेगी। बाकी बात हम बात करते हैं कि जो है एज लिमिट मैंने बोला था कि जो है सुजुकी मोटर के 18 से लेकर 23 साल के युवाओं के लिए 24 साल वैसे माना जाता है, 24 साल तक आप हैं नीचे तो जा सकते हैं। रेज्यूम जो है आपको जो है रेज्यूम वगैरह डॉक्यूमेंट वगैरह इतने सारे डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं आपको, टेंथ वगैरह आईटीआई मार्कशीट वगैरह, छः पासपोर्ट साइज फ़ोटो वगैरह जरूर लेके जाएँ। Selection process written and interview basis पे आपकी सिलेक्शन करवाई जाएगी। कैंपस की जो इंटरव्यू डिटेल्स है वो 26 को आपका कैंपस रखा गया है। उसके बाद जो है 9 बजे आपको पहुंच जाने हैं और उसके बाद जो है लोकेशन आपकी जो है यहाँ इस लोकेशन पे आपको जाने हैं। इसको स्क्रीनशॉट अच्छे से ले लें, आप उसी लोकेशन पे पहुँचने हैं। तो डिस्ट्रिक्ट आपका जौनपुर यूपी है। बाकी बस जो है जो है ये लोकेशन है आपको, तो इसे अच्छे ध्यान से आप नोट डाउन करें और इसके ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करें, वीडियो को फॉरवर्ड करें। और जो भी डिप्लोमा धारक वगैरह सारे कैंडिडेट हैं उनके लिए नेक्स्ट भर्ती आएगी एलएनटी कंपनी की, तो आप ध्यान से इस वीडियो को सेव करके, मतलब आप चैनल को सब्सक्राइब करके हमें एक बार कमेंट वगैरह में कर दें जो भी डिप्लोमा वगैरह के कैंडिडेट हैं, ताकि हम उसके लिए वो वीडियो ला पाएँ। तो चैनल वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से आप जो है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और फिर से हम मिलते हैं किसी नए campus प्लेसमेंट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।